नमस्ते फ्रेंड श्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल जीया की राजस्थानी रसोई में आज मैं बनाने वाली हूँ नवरत्रों में बनाने वाली सबजी यह मैं आलू और सिम्ला मिर्चे बनाने वाली हूँ तो यह सबजी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यह मैंने मिक्सर का जार लिया है, इसके अंदर मैं डालूँगी टमाटर, यह इसके साथ मैंने डाल दी है, हैरी मिर्च और एक इंच का अधर का टुकड़ा भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है, एक चमच मैंने डाला यहां पर संदा नमक, तो थोड़ा सा पानी डालके हम इसकी एक ग्रेवी तयार करेंगे तो देखिए पेश्ट मैंने इसका बना लिया है इधर मैंने गेश के उपर कड़ाई रखती है तो कड़ाई में तेल मैंने डाल दी है तेल मारा अच्छे से गरम हो जाएगा इसके बाद में डालूने आदा जीरा जीरा मारा चटक गया अच्छे से इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे पना पेस्ट जिसका हमने टमाटर और हैरी मिर्च का बना की रखा था तो देखिए सारा पेस्ट मैंने कड़ाई के अंदर डाल दिया है और अब हम मसाले को तीन-चार मिनट के लिए मेडियम आधा कटोरी मलाई अच्छे से पक चुके हैं अच्छे से उबाला चुका है अच्छे से सबाले ओड़ा यह मां रिख गाता है है लिखको तुछे पतést कशले के लगा था नहीं हुआ है तो तिन-च्छार मिनट तक में लगाता हैं ग्रेवि को अच्छे सब्सक्राइब चला लिया अब इसको एक डेड़ मिनट के लिए अच्छे से और पका लेते हैं इसको अमें ज्यादा नहीं पकाना है बस एक डेड़ मिनट के लिए ही पकाएंगे इसके अन्दर हम डाल देंगे आलू और सिमला मिर्च तो आलू सिम्ला मिर्स को मैंने इसके अंदर डाल दिया है और एक कटोरी इसके अंदर में डालूँगी पानी के इसका फले में मेडियम कर देंगे तो एक कटोरी इसके अंदर मैंने पाने डाल दिया पानी आप अपने हिसाब से कम्या जादा कर सकते हो अब इसको ढखके मैं मेडियम फिलेम पर लगातार 8-9 मिनट के लिए पकाऊंगी बीच-बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे तो देखिए 8-9 मिनट हो चुकी है बीस में मैंने इसको चेक कर लिया है आप देख सकते हो सब्जी बनके इमारी तयार है अब मैं इसके आलू चेक कर लेती हूँ तो देखिए आलू हमारे अच्छे से पक चुके हैं अब सब्जी को मैं बाउल के अंदर निकाल लूँगी अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सेर करना और चैनल पर नहीं है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना